और अब खबरें विस्तार से CYNRC के विरूद में पिंक सीटी जैपुर में CM अशोग हलोत के अगवाई मेर रविवार को हजारों लोगों ने शांती मार्च निकाला शांती मार्च अलबर्ट होल से गांधी सर्किल तक निकाला किया शांती मार्च में कॉंग्रेस समयत के राजनीतिक दलों के नेता सिवल सोसाइटीज के परतिनीधी और हजारों लोग शामिल हुए शांती मार्च के बाद अब गांधी सरकिल पर सभाक आयोजिद किया गया JLN मारग सीत गांधी सरकिल पर आयोजिद सभाके मंच पर CM अशोग हलोत, DPCM सेचिन पाइलेट, LJD नेता, शर्द यादव, CPI नेता, तारा सिंग सिधू वै आरलडी नेता, जयन्त चोदरी, समेत अन्य दलों के नेता और राज्य सरकार के कई मंत्री मुझूद है इन में मंत्री में परताब सिंग, खचरी अवास, भामर सिंग, भाठी, लालचंग, कटारिया, RCA, देक्ष, वैबोग हलोत और वदाय कमीन काक जी भी शामिल थे शान्ती मार्च में इसके लावा सिविल सोसाइटीज एंजियो वेपार मंडल वे करमचारी संग के परतिनीदी वे सदस्य समेत हजारों लोग शामिल हुए सभी लोग सियम अशोगलोत के नेतरतों में पैदल मार्च कर यहां पहुँचे शान्ती मार्च के दोरान जे लेनिंग बार्ग पर हाजारों की तादाद में लोग हातों में तिरंगा जंडा लिये वे थे हाजारों लोगों की इस बीड ने शान्ती पुर्वक सिये और नर्सी के विरोध में शान्ती मार्च निकाला इस दोरान देश भक्ती और महात्मा गांदी से जुड़े गीत भी गुंजते रहे शांती मार्च के साथ हाजारों की तादाद में सुरुक्षा करमी भी मौजूद रहे उलेखनी है कि शांती मार्च को देखते वे सुरुक्षा के अभूत पुरो इंतजाम किये गए सीम घ्यलो ति शांती मार्च के जरिये देश भर को संदेश देना चाते हैं कि लोक्तंतर में विरोध करना सभी नागरिकों को सवेधानिक अधिकार है लेकिन इसे शांती पुरंधंग से भी किया जा सकता है शांती मार्च के जरिये भी जिम्यदारों तक अपनी आवाज भी पहुंचाई जा सकती है